हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे अचार का मसाला, जिससे कि आप कई तरह के अचार बना सकते हैं। ये देखिए, ये है जीरा, सौंफ और सरसों, अजवाइन, कलौंजी और सरसों की दाल या राई की दाल, लाल मिर्च पाउडर, हींग और हल्दी, धनिया का पाउडर, अमचूर पाउडर और नमक। आइए बनाते हैं मसाला। और हाँ, साथ में हमें चाहिए मेथी दाना। सबसे पहले हम मेथी दाना भूनेंगे। कढ़ाई को हमने गरम कर लिया है। ध्यान रखिएगा, मसाला बनाते समय पानी ज़रा भी ना लगे। कढ़ाई हमने गरम कर लिया है। अब हम मेथी दाना भूनेंगे। जब मेथी दाना अच्छे से भून जाए तो इसमें हम डालेंगे जीरा, राई और सौंफ। इसको भी हमें मीडियम आंच पर, धीमी आंच पर इसे भूनना है। बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, बहुत ज़्यादा सेकना नहीं है, हमें इसे हल्का हल्का भूनना है। अब हम इसमें डाल देंगे अजवाइन। अजवाइन को लास्ट में ही डालते हैं क्योंकि ये बहुत जल्दी भून जाता है। तो मेथी सबसे पहले, इसके बाद जीरा, सौंफ और राई और उसके बाद अजवाइन। अब इन सारे मसालों को हम करीब एक मिनट तक भून लेंगे। इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा और इसमें सौंधी सौंधी खुशबू आने लगेगी, तो समझ जाइए कि मसाला अच्छे से भून गया है। ये देखिए, ये कलर चेंज हो गया है, इसका मतलब अभी भून गया है। गैस कर देंगे बंद। इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसे हम ठंडा होने देंगे। ये अच्छे तरीके से ठंडा हो जाना चाहिए। ये देखिए, बढ़िया ठंडा हो गया है। अब इसे हम क्या करेंगे, पीस लेंगे। मसाले को भून लेने के बाद में इसे अच्छे तरीके से ठंडा ज़रूर होने दें, क्योंकि ये हल्का जब गर्म रहता है तब भी इसमें हल्का सा मॉइस्चर हो सकता है, लेकिन जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसका मॉइस्चर सारा उड़ जाएगा। इसलिए पूरा ठंडा होने दीजिए और उसी के बाद इसको हम पीसेंगे। हल्का सा दरदरा पीसेंगे, है ना। अब ये मसाला हमारा पीस कर हो गया है। इसमें अब हम डालेंगे हींग, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर। यह है धनिया का पाउडर, ये भी मिला देंगे। कलौंजी और राई की दाल, ये भी इसमें मिला देंगे।
इसके बाद अमचूर पाउडर, यहाँ हमने दो चम्मच अमचूर पाउडर लिया है। आपको ज़्यादा खट्टा पसंद है तो आप ज़्यादा अमचूर मिला सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक की क्वांटिटी हमेशा थोड़ी सी ज़्यादा ही होती है अचार में, इससे अचार ख़राब भी नहीं होता और टेस्टी भी बनता है। तो ये हमने इसमें नमक डाल दिया है। अब इन सबको हमें मिला लेना है। फ्रेंड्स, अब ये जो अचार का मसाला तैयार हुआ है ना, इससे आप कई तरह के अचार बना सकते हैं। लाल मिर्च का अचार, हरी मिर्च का अचार, गाजर का अचार, गाजर मूली का अचार, गोभी मटर का अचार, कटहल का अचार, कई तरह के अचार आप इसी मसाले से बना सकते हैं। हाँ, लेकिन जैसे आंवले का अचार बनाना है और आम का अचार बनाना है, जैसे कि खट्टी चीज़ों का, तो इसमें अमचूर पाउडर डालने की कोई आवश्यकता नहीं। बाकी सेम मसाला आप हर अचार में यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर। तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।